How to fix keyboard not showing in Redmi phone problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको यहाँ पर Redmi phone के जो कीबोर्ड का प्रॉब्लम है उसके बारे में दोस्तों बात करने वाला हूँ, ठीक है। जैसे कि आप दोस्तों मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों कीबोर्ड मिसिंग है और दोस्तों यहाँ पर कीबोर्ड मेरा शो नहीं कर रहा है, ठीक है। तो यदि दोस्तों आपको भी ऐसा कोई प्रॉब्लम है तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना है, ठीक है, उसके लिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको यहाँ पर सिर्फ एक ही Redmi phone नहीं, यहाँ पर दोस्तों आपका जो भी Redmi का फ़ोन है, यहाँ पर दोस्तों आपका फ़ोन जो है Redmi 5A हो सकते हैं, 6A हो सकते हैं, या फिर 7A, Note 4, Note 5, Note 6, Note 7, ठीक है। जो भी आपका यहाँ पर Redmi का फ़ोन है उसमें यदि कीबोर्ड शो नहीं करते तो दोस्तों इसका जो प्रॉब्लम है मैं आपको दोस्तों मेनली वही सॉल्यूशन करके बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये एक रीजन से आ जाता है आपके जो यहाँ पर Redmi का फ़ोन है उसमें ये प्रॉब्लम आ जाता है, ठीक है। तो यदि आपको भी ऐसा प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है तो दोस्तों सिंपली इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देख लीजिए, क्योंकि दोस्तों वीडियो यहाँ पे बहुत ही शॉर्ट होने वाला है। तो दोस्तों आप आसानी से उस प्रॉब्लम को भी फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पर कीबोर्ड शो हो जाएगा, आपका कीबोर्ड का प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर वीडियो शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों यदि आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए, और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं, और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं आप Redmi के फ़ोन पर, ठीक है। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपका जो यहाँ पर फ़ोन है उसका सेटिंग पर आप जाइए। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपली एक सेटिंग मिल जाएगा, ठीक है, जो कि यहाँ पर दोस्तों आपको एडवांस सेटिंग या फिर एडिशनल सेटिंग करके मिलेगा आपका Redmi के फ़ोन पे, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जितने भी आपका Redmi का फ़ोन है उसमें दोस्तों सेटिंग सब के सब एक ही है और सॉल्यूशन भी दोस्तों यहाँ पर सब एक ही है। तो आप दोस्तों यहाँ पर ये सॉल्यूशन को ट्राई पूरा जरूर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी यहाँ पर Redmi का मॉडल का फ़ोन है उसका प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पर कीबोर्ड का वो फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो आपको दोस्तों यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है एडिशनल सेटिंग के ऊपर में। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है यहाँ लैंग्वेजेस एंड इनपुट पर, ठीक है। तो यहाँ पर जाके दोस्तों आप सबसे पहले तो देख सकते हैं यहाँ पर करंट कीबोर्ड जो लगाया हुआ है वो दोस्तों यहाँ पर मल्टी टाइपिंग जीबोर्ड लगाया हुआ है, ठीक है। तो इसके वजह से दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है। तो आपको क्या करना होगा दोस्तों, आपको मैनेज कीबोर्ड में जाना है, ठीक है। मैनेज कीबोर्ड में आपको जाना है और दोस्तों यहाँ पर आपको फेस मोजी कीबोर्ड को ऑन कर देना है। तो ये ऑन ओके कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर इसको ओके कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मोबाइल को भी रिबूट करने के लिए बोल रहा है, ठीक है, ऑन कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों करंट कीबोर्ड में जाइए और दोस्तों यहाँ पर आप सेलेक्ट कीजिए फेस मोजी कीबोर्ड, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, आप अपने मोबाइल को एक दफ़ा रिस्टार्ट कर लीजिएगा, ठीक है। मोबाइल को रिस्टार्ट कर लीजिए, या फिर दोस्तों कोई कोई फ़ोन पे ऐसा भी हो जाता है और कोई फ़ोन पे दोस्तों यहाँ पर मोबाइल को रिस्टार्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो वो आपके मॉडल के ऊपर में है। तो आपको सिंपली दोस्तों यहाँ पर ये सेटिंग करना होगा। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर आपको दोबारा से ले चलता हूँ अपने मैसेज पर।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जाके हम चेकआउट कर लेते हैं कि कीबोर्ड यहाँ पर वापस आया है ना नहीं आया है, ठीक है। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर मैंने सिर्फ उस सेटिंग को जाके बदल दिया है। तो यहाँ पर दोस्तों मेरा कीबोर्ड दोबारा से वापस मुझे मिल चुका है और मेरा प्रॉब्लम भी फिक्स हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पर जो कीबोर्ड शो नहीं हो रहा था वो भी शो होने लगा है और प्रॉब्लम भी फिक्स हो चुका है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो भी डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। तो आप इस सॉल्यूशन को जरूर फॉलो अप कर लीजिएगा। तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.